नमस्कार। आज ये वीडियो एमए फाइनल के विद्यार्थियों के लिए बनाया जा रहा है, जिसमें हम आज बात करेंगे शास्त्रीय कला की, जिसमें यूनानी, हेलेनिस्टिक और ईट्रस्कन तथा रोमन शैलियों के बारे में हम यहाँ बात करेंगे। यूनान की कला। पश्चिमी सभ्यता एवं कला के दो स्रोत रहे हैं, यूनान तथा बाइबल। यूनानी लोग पश्चिमी एशिया के आयोनिया नामक प्रदेश से ग्रीस पहुँचते थे। वहाँ उन्होंने ग्रीक सभ्यता और कला का विकास किया। इस कला के संबंध में आज हमें जो कुछ भी ज्ञात है वह सब 19वीं शताब्दी से ही संभव हुआ है। प्राचीन युग के समाप्त होने के साथ साथ अनेक महान कलाकृतियाँ भी नष्ट हो गई थी। कांस्य प्रतिमाएँ गला दी गई, चित्र नष्ट कर दिए गए, संगमरमर के भवनों और प्रतिमाओं को फूंक कर चूना बना लिया गया। कुछ बड़े बड़े भवन केवल इसी से बचे रहे क्योंकि उन्हें किसी राजकीय कार्यालय अथवा अन्य उपयोग में ले लिया गया था। लगभग एक सहस्त्र वर्ष के उपरांत इटली की पुनरुत्थान कला ने इस प्राचीन शैली से प्रेरणा लेना और इसका गंभीर अध्ययन आरंभ किया। <clears throat> लेखकों तथा कलाकारों ने इसकी प्रत्येक विशेषता को उत्तम माना, किंतु जिन कृतियों का वे अध्ययन कर रहे थे वे यूनान की प्राचीन कला के संपूर्ण कोष का एक अल्पांश मात्र थी। बिना मूल कृतियों के इसका ठीक ठीक मूल्यांकन संभव असंभव था और केवल रोम आ, केवल रोमन अनुकृतियाँ ही उपलब्ध थी। अठारहवीं शताब्दी में इसका वैज्ञानिक अध्ययन आरंभ हुआ। उस समय यूनानी कला की रोम आदि में बनाई गई यंत्रवत अनुकृतियों की बड़ी प्रशंसा की गई, किंतु 19वीं शताब्दी में यूनान के उत्खनन आदि से प्राचीन प्रतिमाओं एवं भवनों आदि के अप्रतिम उदाहरण प्रकाश में आए। फिर भी आज यह स्थिति है कि तीन चार श्रेष्ठ मूर्तियों के अतिरिक्त उस कला की कोई उत्तम सामग्री प्राप्त नहीं है। चित्र तो एक भी नहीं मिला। रोमन के पोम्पेई स्थित भित्ति चित्रों के अतिरिक्त स्फुट रूप में कुछ अनुकृतियाँ ही उपलब्ध हैं। अरस्तु, प्लूटार्च, प्लिनी तथा सिसरो आदि ने चित्रकला के जो उल्लेख किए हैं, हमें चित्रकला के इतिहास के लिए उन्हीं पर आधारित रहना पड़ता है। यूनान की कला का स्वरूप। अब हम बात करते हैं यूनानी कला के स्वरूप की। यूनान में सात सौ छिहत्तर ईस्वी पूर्व में ओलंपिक खेलों का आरंभ हुआ। प्रत्येक चौथे वर्ष आयोजित होने वाले इन खेलों ने यूनान के समस्त निवासियों को एक सूत्र में बांधने का प्रयत्न किया। यहाँ कुछ मानवीय आदर्श स्थिर हुए, कुछ देवताओं का स्वरूप विकसित हुआ और सबसे अधिक मानव शरीर की पूर्णता की कल्पना जगी। इससे यूनानी कला को भी एक दिशा दी जिसका चरम उन्नत स्वरूप हमें एथेंस में पेरिक्लीज की सुवर्ण युगीन तथा हेलेनिस्टिक कला में मिलता है। यूनान को मिस्र की कला का अनुकर्ता एवं अनुगामी कहा जाता है, किंतु वास्तव में उन्होंने एक पूर्ण भिन्न कला जगत की सृष्टि की। इस सृष्टि में शाश्वत अथवा चिंतन के स्थान पर शैक्षणिक एवं तात्कालिक और को व्यक्त किया गया। समय के किसी एक बिंदु पर विभिन्न शक्तियों को संतुलित प्रभाव उत्पन्न किया जा सकता है। यूनानी कला का कलाकार उसी के अंकन में लगा रहा। यूनान को मिस्र की कला का अनुकर्ता एवं अनुगामी कहा जाता है, किंतु वास्तव में उन्होंने एक पूर्णतः भिन्न कला जगत की सृष्टि की है और इस सृष्टि में शाश्वत अथवा चिरंतन के स्थान पर क्षणिक एवं तात्कालिकता को व्यक्त किया गया और समय के किसी एक बिंदु पर विभिन्न शक्तियों का जो संतुलित प्रभाव उत्पन्न किया जा सकता है, यूनानी कला का यूनान का कलाकार उसी के अंकन में लगा रहा। इसे प्राप्त करने का यूनानी कलाकार का प्रधान साधन गति है। यद्यपि कलाकृति जड़ होती है, तथापि शारीरिक अवयवों की बाह्य सीमाओं, अक्षों, भार एवं दृष्टि बिंदु के समन्वय से आकृति में जो गतिशीलता अनुभव की जा सकती है, यूनानी कलाकार ने उसका पूर्ण उपयोग किया है। इसमें एक दिशाहीन लोच है, जबकि मिस्री कला में निर्दिष्ट संयम है। यूनानी कलाकारों के हेतु ये भौतिक एवं दृश्य जगत की सत्य था। जीवन को अधिक से अधिक पूर्ण बनाने की चेष्टा ही वे अपना लक्ष्य मानते थे। इसलिए उनके देवता भी मानवीय आकांक्षाओं के आदर्श रूप मात्र थे। जिस नग्न मानव सौंदर्य का ग्रीक कलाकारों ने साक्षात किया कार किया था, उसे त्रुटि रहित पूर्ण शारीरिक अनुपातों में व्यक्त किया था। उसके पीछे ग्रीक कलाकारों का गहरा अर्थ छिपा था। उन्होंने अपने देवताओं को सुंदर रूपों में देखना चाहा था। उसमें इंद्रियता नहीं थी। उनके नर नारी रूप इंद्रिय आकर्षण उत्पन्न नहीं करते थे। वे धर्म से प्रेरित थे और मनुष्य को उसी उच्च देवीय स्तर तक उठाना उनका लक्ष्य था। उनमें केवल सुखवादी भावना नहीं थी। देवताओं को उन्होंने आदर्श मानवों के रूप में ही देखा था। अतः ये देवता और उनके जीवन से निकटता से संबंधित थे। नग्नता के साथ साथ सौंदर्य, संतुलन तथा सममात्रा आदि का भी उन्होंने पूर्ण विचार किया था। हेलेनिस्टिक युग तक यूनानियों के जीवन में कलाओं का बहुत महत्व रहा है। आरंभिक यूनानी कला देवालयों अथवा पात्रों के अलंकरण का व्यवहारिक उद्देश्य लेकर चली। समाज में कलाकार का बड़ा सम्मान था। कला उस समय एक व्यवसाय थी और उसका स्तर बहुत अच्छा था। इसी से उस युग में अनेक श्रेष्ठ कृतियों की रचना संभव हुई। कलाकारों को उसके गुरु द्वारा दीर्घकाल तक शिक्षा दी जाती थी और यही कारण है कि इस कला में प्राय विषयों, पात्रों तथा घटनाओं की निरंतर एक रूपता ही मिलती है। फिर भी कला केवल शिल्प न होकर उसके कुछ अधिक थी और लोगों का विश्वास है कि रूप की पूर्णता की दिशा में यूनानी लोग पाँचवीं शताब्दी ईसा पूर्व के उत्तरार्ध में चरमोत्कर्ष प्राप्त कर चुके थे। मानवाकृतियों के आंकलन में प्रकृति एवं आदर्श रूप का सुंदर समन्वय तत्कालिक डोरिक शैली के पार्थिनन नामक भवन की प्रतिमाओं में उपलब्ध होता है। नेक्स्ट अगले वीडियो में हम इसको आगे बढ़ाएंगे। धन्यवाद।